अससलाम अलेकुम स्ट्वेंट्स, रूल नमबर बन जो है वो हमने पर्मोटेशन का लास लास में पढ़ लिया था कि पर्मोटेशन क्या होती है, डैफिनिशन थी, इफ्रेंट बाते थी मैंने आपनों को बताई थी, रूल नमबर बन से रहे डिफेंट केसिस थी थे वो आप आपको बताये तो भाई वही बात जो मैं हर दफा ये बताता हूं कि जब भी आप कोई नई चीज पढ़ रहे हो आप लोग यह पूछो कि अभी तक हम क्या करते आ रहे थे अभी तक हम लीनियर पर्मोटेशन करते रहे आ रहे थे लीनियर आप बोलते हो एज़ा स्टेट लाइंग के लिए वर्ड यूज करते हो ठीक है अभी जो आप अरेंज करते थे तो एक बार्मोटेशन अब जो हम पढ़ेंगे वह तर्क यूं है फरक इस वज़ा से है कि जो लीनियर पर्मोटेशन होती है उसमें आपका पर्टिकुल स्टार्ट फर्गल एक एंड होता है तो लीनियर पर्मोटेशन होती है उसका अरे होता है और अगर आपके पास सर्क्ल कि अरॉंड क्यूशी पढ़ी देखी तो होगी बड़े बुजर्गों के हाल में तस्पीर उपर से वो दुम मनाई होती है उन्होंने पूरी लेकिन दुम को काट दूआ आप खुल एक सर्क्ल कंसीडर करो तो आप कह सकते हो कहां से स्टार्ट हुआ कहां से एंड हुआ नहीं वह एक सर्क्ल है जिसक जलता जाते चलता जाते अब नहीं बता सकते हैं तो देट स्वाइए इनके दर्म्यांद डिफरेंस पैदा होता है लेने प्रमोटेशन अलग है अब तीसरी चीज़ के प्रॉब्लम क्या रहे है फॉर एक्जेंपल अगर मैं एग्जेंपल को तो रहते हैं उनको सर्क्ल के अरेंज करते हैं ठीक है एक अरेंजमेंट में डिसकस कर रहा हूं पॉसिबिलिटी तो बहुत हैं समझाने के लिए बस ही काफी है फॉर एक्जेंपल ए बी सी डी यह आपने चार चीज़ों को अरेंज कर दिया एक खास पैटरन के हिसाफिए ताकि आपको बास समझाने में आप क्या करो आप की मर्जी मैं पहले यहां पर क्लॉक वाइस कंसिडर करता हूं कि आप इनको क्लॉक वाइस करते हैं आप आपने पर रुटेट कर दिया सबको यह समझान आप टेबल के रहा हुं आप चार दोस्त बैठे लो अब आप लॉक्त दूसरी की जगहां गहरे हो आप अब आप आप हो और लुटेशन कर लिए और शलम है आप प्रयुटेशन कर लिए हैं निदॐ कर लिए हुन अब आख कर लिए ने की जगहां पर छापiliager रुटेशन कर लिए हैं अब जोfat आउगा पर दूम दूमिन तो यह रही चीजज बन चाएग थे नुटेट मेर होगी a b d c अब मैं बात करों linear अगर आप रो तो linear में लेकर जाओगा a b d c अच्छा यह होजाएगा c a b d can you see a b d can you see पढ़ना स्टार्ट कर दो आप इक fix कर दो कि मैं यहां से पढ़ना स्टार्ट के ओऊ ठीक है आप करो यह होजाएगा d c a b और यह वजाएगा B, D, C, A आप यहां पर अब्सक्राइब करोगे जब मैं इनको linear state line पर रहा हूं तो इस अब different है आपस में different क्यों भाई यह start a से हो रहा है end c पर हो रहा है यह start c से हो रहा है end d पर हो रहा है जरूरी नहीं कि start और end अगर डिफरेंट जगा से हो तो पर मुटेंट है तो कहने का मतलब है कि अगर आप पर्मोटेशन देखो तो इस चारू की चारू अलग है क्योंकि में बज़ा यह है कि आपको particular start पताओ पैंड पताओ दरम्यान में आप arrangement देख रहे होते हो अब सर्कल में देखते हैं क्या सर्कल में चार प्रमोटेशन लिखी है ने क्या यह circular भी चार प्रमोटेशन है देख लेते हैं अब सवाल उससे पहले यह है कि इस linear में आपको पता यहां से चीज़ स्टार्ट हो रही है यहां प्रम्यान में जो नंबर है उनका यह order पूरा चल रहा है सर्कल में आप यह नहीं देख सकते हैं वही बज़ा मैंने बताइए सर्कल में आप किस तरह कहते हो सर्कल में आप relative position देखते हो और इस पूजिशन का मतलब यह कि आपके लेफ़ पे फलान दोस बैठावा है राइट पे फलान दोस बैठावा है यह relative position है एक उसरे के साफ से position के for example मेरे दो दोस्ती है अच्छा वाला इरिफान है एक और consider कर लेते हैं साथ भी है अच्छा तो मेरे नाम को यह है उसका तो सिस्वी अरेंजमेंट मेरे लेफ पे रिफान हो राइट पे साथ हो तो मेरे लिए कुछ चेंजिशन नहीं यह ना है अभी उसको इस तरह रहा हूँ है कुछ चेंजिशन वहीं है तो संकुलर में चेंजिशन सब्स्च्छ वोथीν अब और इस example में समझें एक लाइट पे फीर एक है एक राइट पर सी है एक अब आपकर किडियों तो आपका लेट पी राइट पर सी श्वा से हैं इसी तरह एक है लेट पर भी राइट पर सी सामने डियी तो कहने का मतलब बिए कि चार जो मैंने linear permutation को circle में arrange किया यह different नहीं है circle में circle में circle में सको आप एक ही मानोगे circle में काऊगे इन सब की position एक ही है different नहीं है तो आप मैं observe किया चार linear permutation रही थी उसकी एक ही circular permutation है बाके सब कॉपी कि मिया आप पिर भी नहीं किया यह बस एक आप इसमें सो कोई भी मरसी को यह कंसीडर कर लो दैट से उसमें आप देख लो कि उसके बाद अलग में डिफरेंट एलेटिव पोजिशन करने पड़ेगी फॉर इजैंपल अगर मैं तो अलग बनाओ किस तरह बना देते अब यह अलग है क्यों अब एक लेफ्ट पर सी एक एक राइट पर भी थे है और उपर बहुत पर के हैं कियो नहोटा है कि यह प्रॉम्लम आता है कि 4 linear permutation पे एक circular permutation होती है तो अगर आप इस formula को आगे extend करो 8 linear permutation पे 2 circular 12 linear permutation पे 3 16 पे 4 20 पे 5 24 पे 6 हो जाएंगे तो यहाँ पे linear permutation 4 है ने 4 को range करने का कितना तरीका होता है 4 factorial होता है यह linear permutation है circular permutation अगर आपको निकाल ली हो 4 चीज़ों को circle में range करने की तो आप क्या करोगे 4 से divide कर दोगे जो आपने भी देख लिया था 4 लीने permutation पे एक circular आ रही थी 4 से divide चारे थे ना तो वही काम करने है linear permutation निकालो 4 factorial होता है divide by 4 कर दो और आप लोगो यह मिने पैटर्ल उस वक बताया था जब मैं आपनों को 0észmee कर रहा था मैं कहें रहे था तो यहां पर यहां पर आप जीज़ों को अगर आप पर लिए तो फसके तो आहां टो अगल्स को किक टो किए बाक्य चीज़ी दो बिए रिट है हम एक और एक्जाब भी लेते हैं ताकि फार्मॉला पर ना रहे हम तसली कहने करें हमने फार्मॉला सभी बनाया तो तो कंसिडर करते और समझने के लिए लिए फॉर एक्वाइब हम तीन ले ले लेते हैं अगें एक यहां पर लिए अगें आपर लिए हुआ पर लेए जाए अचाट यह जाएगा अब लिए अब लिए अधिन तो तीन है लेकिन कर अधिशन भी तो इन नहीं सेमिंए एक लेफ्ट पे भी एक राइट पर सी तीनों सेमिए उसका मतलब लीनियर पॉड़िशन तीन है लेकिन सर्कुलर पर्मोडिशन है तो यहां किसे डिवाइड कर रहे हूं छे लीनियर होंगी दो स्कुलर हो जाएगी तो यहां पर तीन चीजों को लीनियर में रेंज करने का त सब्सक्राइब और अब आपके तो आप ने नियर रेंज करने का फ्रेक्टोरिय में तो यहां पर आप इक अगर आपने शर्कुलर में रेंज करना है तो इसका फर्मुला क्या होगा जो लीनियर का फॉर्मुला होता है उससे वन माइनस कर दोगा इसको फॉर्मुला को जन्राइब किस तरीके से लिखते हो कि जब आप सर्क्रों करना होता है तो number of almutasins ka formula कया होता है number of come duration ka formula हो जाता है बच्छो N minus one factor गये इस omega September linear में से हैं तो सर्चिलर में six linear में 10 circular में nine ऑब दूसरी बात इस तर्कुलर में जो भी आपने दिखी है इसमें एंटी क्लॉक्वाइज और रोटेशन डिफरेंट बानी जाती है इसमें आपको वताएगा तीनों एक ही हैं तो को एक कंसिडर करते हैं बागे तो कॉपी है ना इसकी और रूटेट किया और तो कुछ नहीं है इसको इस करोंगे एंटी क्लॉक्वाइज में एक लेफ्ट पे घाराइल पे शी ता जबक्रे व्युक्व्याम के लेफ्ट ठेसिए जाएंगे तो यहां पर बॉड़एंगे जो की हकीकत में एक ही होगी जो आपणे देगी इसजरा एंटी क्लॉक्वाइज कि मजीब और आप बनाओ एसके हैं बुरुप लगे लिकिन ऊगी टोयों की टीओ कि लॉब्हान टूप टू के बराबर है तो यहां से आपने क्ञाइज कर रहे हो तो ॉ प्लॉप और यह वह इस वाई टूरी नहीं वह देए नहीं तो इसको sacred सब्सक्राइब किस तरीके साथ इसका सवाल आता है कि टेबल के आराउंड आप लोगों को अरेंज करना है तो नंबर ऑफ फॉर्मोंटेशन सब्सक्राइब कर देता हूं कि आपनों को यह याद रहे कि एक सब्सक्राइब के सब्सक्राइब लेकिन दोनों में बहुत बड़ा फर्क है तो मैं आपनों को बताऊंगा कर बताने हैं तो दोनों है टेबल के सब्सक्राइब आपने कर लिया और जो आपने तस्बीर डिसक्रस किये वह भी क्या है सब्सक्राइब अब यह जहन में आता है कि यह सब्सक्राइब कर दो अब किसी ने कोमेंट कर देगा तो वह तो वह मेरे जहन में आ रहा है उस पर फॉर्मुला सहीं ही रहेगा क्योंकि टेबल रेक्टैंगुलर हो स्क्वायर हो जब्सक्राइब तो आपको स्टार्ट एंड नहीं पता होता है जैसे स्टेट लाइन का होते है जैसे स्टेट लाइन यह है मुझे पता यह इसका स्टार्ट है यह इसका एंड है या अगर आप किसी और रिस्पेक्स से बात करो यह स्टार्ट है तो एक fix करोगे ना तो लेकर rectangle में तो इसा नहीं हो सकता है rectangle के फॉल चार वर्टेक्स हैं तो चार वर्टेक्स में से किससे स्टार्ट करोगे तो अगेन वही concept होगा उसके अंदर भी अच्छा अब यहां पी जो फॉल्मुला है ना इसको डिफरेंट अंदाज भी पर अप्रोच किया जाता है एक तो मैंने आपको यह डिवाइड करके बता दी था ना कि फॉर फैक्टोर डिवाइड भाइड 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 इसको एक और अंदाज इस तरीके से बताए जाता है कि सर्कुलर को लीनियर में कनवर्ट करने के हम कोशिश करते हैं हम क्या करते हैं हम यह कहते हैं कि यार सर्कुलर में आप एक क्या करो सर्कुलर को लीनियर में आपने कनवर्ट करना है आप एक काम करो कि आप किसी एक को फिक्स कर दो अगे तो ब अभी कोई स्टार्ट नहीं को एंड नहीं से आप कर सकते कुछ भी नहीं लेकिन अगर मैं एक को फिक्स कर दो इसको मैंने फिक्स कर दी है अब जब एक चीस फिक्स हो जाए तो असानी की हुई कि बाकी को आप एजा लिनियर पर्मोटिशन अरेंज करो कैसे अभी लिखा हुए बी डी सी आप इसको क्या क्या करो आप यहां पे बी रहने दो यहां पे सी लियाओ यहां पर टी ले जाओ अ कीलिए यहां पर Emmanuel सी करो यहांपर इसी तरह बंग लोड़ी करो यहांपर बी करो यहांपर सी लिखữa आप इपर इसरफेसराद करों करों क्या यहां विक्स कर दो ना तो यह ज Videos यह ऊजाए फ्र जाइना पर पार तो आपको रिलीनियर करता है ते तीन चीज़ों को चार इतह तो से वही concept आएगा उतनी पर्मोटेशन आएगी जैसे इस वारे फॉमले में चार को रेंज करने के कितने आ रहे थे हर चार लीने पर्मोटेशन पर एक सर्कुलर आ रही थी दूसरी पर्मोटेशन बीजी फिर सी वी दी फिरोगा सी दी और इस तरीकी से चे जो हैं आप लोगे सामने लिए अब जो नेक्स रूल ना उस पर आजाते हैं और नेक्स रूल तो मैं नहीं बोलूगा इसी का केस हम डिसकस कर लेते हैं इसी का केस वन है कि अगर आपने नंबर आफ पर्मोटेशन निकाल नहीं हो नंबर आफ पर्मोटेशन का फॉर्मला है एन माइनस वन फैक्टोरियल डिवाडिड़ बाइटू अभी कि सिच्विशन में प्रूआ है कि अराउंड नेक्लेस अगर आपने अरेंज करना है अरा आप तस्वी भी कह सकते हैं इस candies को सवाल आता नहीं है लेकिन आ अपी सकता है देनेक्लेस हो गया कारलेंडों गया तस्वी होगी हं इस सिच्विशन डिव्योर्ट इस वालّ इस आनि में क्लोग्वाइज एंड एंड happened क答 arrangement application में एंट कर सच्विशरme डेंड जबके इस वाली situation में clockwise and anti-clockwise same consider की जाए अब ऐसा क्यों कर रही है इन cases के अंदर अब जरह मैं बताया थे ना circle तो दोनों है circle टेबल भी है circle तो necklace भी है फर्क क्यों आ रहा है फर्क इसलिए आ रहा है कि अगर आप table को देखते हो तो table को उल्टा नहीं कर सकते हैं simple example में आपको बताता हूं कि आपने लोगों को अरेंज करना है तो आप सामने से रेंज कर सकते हो यह नहीं कि टेबल को नीचे मैं इसको पहले दूसरे वारे किसों समझाता हूं अना भी आपको बास समझने आएगी पहले necklace में होता किया for example आपके पास नेकलेस है थोड़ी सी जगा छोड़ देते हैं गले में पहलना है तो फाइदा हो for example आपने रेंज किया इसको ए करते हैं यह बी हो गया यह सी हो गया for example 3 for example आपने मोती डाले necklace के अंतर यह समझ दो इसको इंग्लिश में आप beads कहते हो B E A D S आपने necklace के राउंड बरेंज कहते हैं तो आप फर्क क्यों है इस के अंतर necklace, tasbih, garland, इंद में problem ही आती है कि आप for example necklace है नेरे सामने इस तरह ख़ड़ा वे यह भी मैंने आप लोगों के इस मेरे पर necklace है नहीं बेगों हमारी है नहीं हमारे पास वना उनका necklace उताल ले दे तो necklace जो है ना for example आपने इस तरह पकड़ा वे तस भी भी नहीं है मार्शला हाथ भी गिंते हैं सुन्नत पे अमल करते हैं कुछ भी नहीं है circular सीथ हमारे पास खैर इसको वैसी हम समझ लेते हैं कि अगर आपके पास एक necklace है ठीक है यहां पे C है और यहां पे B है आप लों के respect से अगर हम बात करें तो एक लेफ्ट पे भी है एक राइट पे आप लों के लिए लेकर मैं इस necklace को देखूंगा तो याद रखना यहां पे भी है यहां पे सी है तो अब जो नीचे है उसके लेफ्ट पे सी है उसके राइट पे भी है मुझे इस तरह नदर आ रहा है इस चीज़ को अगर पीछे से देखोके ना तो आपको पीछे से लिए एक लेट पर आपको सी नदर आएगा एक कर दो अगर आपने लोगों का रेंज करना तो टेबल को एक तरफ से में आप देखते हैं तो यह बोग की चीज़ और आपने कुछ चेंच कि अपने कुछ दाले रही है लेकिन आपने तो चींजिश की है नहीं डिया चुली यहां पे क्लोकवाइज और अंटी क्लोकवाइज डिफरेंट निक वोग होगी यह वाजा है टेबल में आप टर्न नहीं कर सकते हैं या टेबल को नीचे से नहीं आप देख सकते हैं आप उपर से देखोगे तो आपको क्लॉक्वाइस और डिफरेंट लगेंगी जैसे आप टेबल को उपर से देखो यह क्लॉक्वाइस हो जाएगी यह एंटिक्लॉक्वाइस होगी लेक सब्सक्राइब करो करो वही चीज अब अबएक्त वश्य को रही है तो इसमें एक्ट सब्सक्राइब कोई दिफरेंस नहीं होता तो आप तो आप तो आप की अचार के अंदर लिदा किया कि आगर वें ग्राइब तो बात की दो है एक लॉक एक एक लॉक होगी ठीक है तो कहने का मतलब यह के जो इस वाले फॉर्मले में एक लॉक आती थी एक लॉक आती थी जब कि इस सिच्विशन में वह जो दो है वह एक ही मानी जाएंगी इसी दरा जो चार है वो दो मानी जाएंगी मतलब टू से डिवाइड आप यहां पे कर रहे होगे तो इसको आप बस टू से डिवाइड कर दो यह वाला केस बन जाए तो इस के साथ ही आप नो करवा दिये सवाल किस तरीके से आता है कि आपने बीड्स को अरेंज करना है नेकल सवाल ही होता है तो उसके लिए आप लगों से यूज करोगे एंड माइनस वन तो बच्चों पर्मोटेशन के सारे केसे में आप लों से डिसक्स कर दी हैं अब हम इसकी थियोरी पर आएंगे एक चीज़ में पहले से बता दूं पर्मोटेशन का एक और रूल भी बताया जा जाता है इसको बोलते हैं पर्मोटेशन विद्रेपेटेशन जबके मैंने शुरू में कहा था पर्मोटेशन विद रेपेटेशन कोई यह नहीं है अगर जो आपके आपके पास और आपने ओर रहलहां तो मैंने का है आपके पास एक वन एक बॉक्स में लिखा रहा है आप उस पर पहली प्लेस में आते हैं तो वो तो आपने सवाल कर लिया अब दुबारा को कहां से लाओगी है लेकिन अभी आइडियल केस है हम कहते हैं अगर वन एक दबार यूज कर सकते हैं तो यह मैंने तभी प्रोड़क् सबस्वें तो हमेशा में दो प्रोड़क्न सीबसे करवाया क्योंकि पर्मूटेशन रिपेटिशन और सबस्वाइब कोई आप और यह कोई अप्जूर और आप एसमें से और चूस किए और यह बच्छों को बता है यह बाच्छ में आप या तो n r के बराबर होगा या n r से ग्रेटर होगा, क्योंकि n होता था टोडल अब्जेक्ट, जिसमें से आप r चूज करते थे, या तो आप सब चूज कर लोगे, तो r बराबर हो जाएक n के, या आप उसमें से कुछ चूज करोगे, तो r हमेशा लैसी डाएगा n से, या एक सिचूएशन में बराबर हो जाएगा, जाक्के इस वाले फार्मॉले में आप कितनी दफ़ा देखोगे, कि n छोटा होगा r से, r बड़ा होगा, यह मैंगे आपको example दोगा, तो अगर इसको permutation आप बोलोगे, आप student के जहने बात, और वो formula गलत कर देंगे, मैंने ऐसे भी teachers को देखा, जिन्होंने सवाल ही गलत कर रहाएगे, मैं बताँगा कोई सवाल में mistake है, काफी सवाल है जो इसमें mistake हो जाती है, क्योंकि इसको अगर आप compare करोगे, n, r से permutation के तो मस्ट लाज़े गाए तो मैं different आपको cases बताता हूँ, जिसमें यह n और r बरादर हो सकते हैं, जिसमें n greater हो सकते हैं, जिसमें r greater हो सकते हैं, तो पहले मैं आप अलएड़ी बता रहो कि मैं permutation से नहीं कर बाता, जिसमें आपको कर रहा हैं उसके अंदर यह था कि गिवन आपको जो चीजें है ना उसी में कोई चीजें सेम हैं, जिसमें और वहाँ परमुला उसका उसके और वहीं हो सकते हैं, जब कि मैं इस कई कर रहाता हैं, जो बाप इसका रूल है ना वह प्र्रॉडट्क क्टैशिबर हो सके कर वाहता हैं, अब मैं आपको एक्जेम्टल देता हो कि सिचुएशन में यह सब सिचुएशन आती हैं तब ही मैं यह प्रैफर नहीं करता फॉर जैसे कि मैंने बताया था दस डिजिट है अब दस डिजिट को आपको टोडल मैट के अंदर डैसिमल से समझाव यूज़ करते हैं उसमें से लिए और कोई शर्त नहीं के पहले डिजैट पर पर शीरो नहीं आए तो कोई बीट्श डिजिट आज आजेंगे अब रिपिटेशन आवा है तो नैक्स कोई ज़ाएगे नैस कोई भी दर दो यह वावार पॉर अद यह तो फॉपावर अगए यह तो फॉर बड़ाईजी गढ़ाब को सब्सक्राइब को भी चार पूत रिचाट पूर लाओ आप क्या करोगे पहली प्रेस्ट पर चार को भी है तर्च को प्रेस्ट-गेश्व है बावर और आपस पर बराबर है लेकिन आपकुछ ऐसी भी सिचुएशन है जिसमें चोटा होगा और यह स्टुड़िंट कभी हरान हो जाते हैं उनके जयन में होता है लेकिन यह पर्मॉटेशन नहीं है यह प्रॉडक्ट प्रिंसिपल सवाल होता है इसको बोलते हैं पर्मॉटेशन अदिस कि प्रॉडशन लेकिन भी जालं नहीं चाहिए लिए प्मॉटेशन कि तक बोलना समय पर्मॉटेशन करवाइद हो कि want President for तो अब पहले MCQs को अटम्ट करने के कितने option है, 4 option है, दूसरे MCQs को अटम्ट करने के 4 option है, तीसरे को अटम्ट करने के 4 है, अब 40 को आपने अटम्ट करना है, तो ये 4 जो है, ये 40 दफा मट्टीब लागोगा, simple language में आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे, 4 to the power 40, ये repetition है, कि पहली दफा आपने option A select किया, दूसरी दफा भी option है, तीसरी दफा भी option है, दूसरी दफा भी option है, तीसरी दफा भी option है, चौसरी दफा भी आ सकता है, रिपेटेशन वाला कीशा आ गया, लेकिन अब दरा formula देको 4 की पावर 40, N4 है, R40 है यहां पर, अब यहां अब दफान कबरा, और कबरा के बता है, formula को सा यूज कर लेता है, 40 to the 4, क्योंकि वो क्या करेंगे, उनको पता है, N40 होता है, वो कहेंगे, MCQ 40 है, तो N40 कर लो, और कितने option है, 4 option है, 40 की पावर, गलत कर देंगे, अब यह मैंने इसे तरीके से, यह मैंने एक situation आपको बता लिए, लाइक यह जो नबर आया, 4 की पावर 40, इसका मतलब है, इतने तरीके सा पेपर अटन कर सकते हो, किस्तने ज़दा तरीके अटन करने के, मैंने लास्ट आप लोंको सेंपर में बताया था, कि इनका मतलब क्या-क्या है, वहा होते हैं, अगर आप एक टीम के हसाब से बात करो, या तो टीम जीतेगी, या टीम हारेगी, या मैस टाय हो जाएगा, तीन ही possibilities है, और तो की possibility नहीं, बारिश हो सकती है, विकर उसमें भी मुकावर्ण टाय होता है, एक एक पाउंट मिल जाते हैं, तो उसको टाय मीं कंसिडर इंस मेरी तो टीम हम राख लोकी जीत गए हार गए या ठाय हो मैम पहले मैंच, किसमे आफ सब्सक्राइब मेलन कि इसले मेर्श कम हम हारे जाते हो, तीन ऊ пор십-छाय मेर्श का या अपने बताना ही चीज़ेए, यह हार आख ऐगा प्रिसरे मैच, शूते में पांच सेThis मेंट एक साथ आपने बतानी ही चीज़ है यह हो जाएगा 3 की पावर 5 अगें आप देखो N चोटा है R पड़ा है क्योंकि यह वो N र ही नहीं पर्मोटेशन आथा वो तो N होता था भाई इतने अब्जेक्ट है इन ही में से आपने चूस करने यह वोली सिचुछन ही नहीं है तो यह बेस बोलोगा और यह प्रड़क्ट प्रिंसिपल से निकान लोगें और आखरी जेंपल में आपको देता हूं कि यह बड़ी मुशूर एक्जेंपल है सवाल भी है एकाट में काफी आता है कि आपके बाद 6 और इसमें होता है कि 6 डिफरेंट रिंग होनी चाहिए 6 डिफरें कि हैं मिल में आपके बास हैं ऊस चेयाफ हां और फिंगर्स किसी के पास पाँच नहीं नहीं मुझे पाता लेकिन नमली चौतिंगा जोटाया नहीं पेहने है मुझे आत शुद पले ऐकाट कुई एlect चिंशिए पली 6 एकां कोई सकते हैं दोसं कि दूलिए शेल आ सकती हैं तीसरीने से बीजिए आ सकती है और इसको पताया करते हैं वह सिक्स की पावर्फोरी खुश भी के यह बड़ा आप सोटा हमने सवाल करते हैं अब इसको इस तरह समझो आप पर मोटेशन के लिब सवाल सॉल्फ करते हो यह प्रडूक्ट विंसिवल के तो आप आपने उन तीनों गैस्कों नार मैं रिखाए खरोग कि दो ऑपिश्यक के पास हैं पहलें के पास यह दूसरे के पास बमें टीसरे के बाद पास चाहरा कि तरीक होता है इसी तरह जो आप रिंग पहनाते हो ना तो यह रिंग की च्वाइस है मतलब पहना आप रहे होते हो लेकिन बेसिकले रिंग की च्वाइस चलते होते हैं कि रिंग किस उगली में दाना जाती है रिंग के पास चार उप्शन है किसी भी चार उगली में जा सकती तो पहरी रेंग के पाइख चार उप्शन है किसी भी चार में जा सकती है अब दूसरी रिंग की हम पात करते हैं दूसरी रिंग भी चार शोटी पांच भी छटी इन सब के बास चार्चर ऑप्शन है तो इसका आंसर क्या होगा और आखरी में आपके पास और आपको बोलता हूं कि आपने इसको लोग पर्मोटेशन कह देता है पर्मोटेशन कैसे होगी और इसका किस तरह करोगे यह सवाल आपने कभी निसुना होगा कहीं से भी एक्जेंपल में किसी ने बताया नहीं होगा क्योंकि इस एंके दो डिजिट आए चार का बनाओ तरह आप पहरी देश पर कोई भी दो आ सकते हैं फॉर आगया वन दोबारा भी जा सकता है ना दूसरी प्रेस में भी कोई भी दो थीसी में भी दो तरथ भी दो कितने के बनगे 2121 कि इसस तरह कर सकते यह रग्म आप नले सटेए हैं कोई और पॉस्टाइट है तू दी इसे एक चाह ओ के साथ करो फृतीन तू के साथ करो यह तरह करते तरह कर से तो अगेन प्रोड़क्ट प्रिंसिबर बोलोगे आप इसको पर्मोटेशन विद रेपिटेशन नहीं कहोंगे बोलने में बात आती है लेकिन एक्चुल जो चीज थी वो मैंने आप लोंको बताती है ठीक है जो कॉंसेट था वो मैंने आप लोंका क्लियर कर दिया मैं देख ल इस जो मुझे बतानी थी जो एंड टू और फाबर फार्मला है ना इसको जो पर्मोटेशन में शामिल करते हैं एक छोटी चीज रही है तो फिर वो अपनी स्टेट्मेंट को चेंज कर लें अगर आप इसको पर्मोटेशन में धक्ये देखे दालना चाह रहे हो असूली तो कि ओक्रणी आप ऑचली अप्र फोल्तलग विश्मी ओल्ग में लेकर अगर चीज बहुत अजीब सी इसमें छोटा अबढ़ आश्यकर साल्य से ला का मैं तो इसके statement आपर change कर दो statement इसके लिखो कि when you have an object and you choose them r times तो number of augmentation कहे फॉर्मल है आप यह लिख सकते हो क्या मैंने बात बोलिए कि when you have n objects and you choose them r times r चूज नहीं की r दफा चूज किया आप में for example जैसे आपके 40 mcqs है option कितने है option है तो option तो 4 ही है ना select कितनी दफा करना है 40 दफा करना है तो object 4 base 4 बनगे end to the hour पॉंगा है ना end मतलब 4 है आपके choose आपको कितनी दफा करना है आपको 40 दफा चूज करना है तो 4 की power 14 इसी तरह 5 matches है हर match के result कितने आ सकते हैं 3 ही आ सकते हैं तो object कितने तीन object है जीतना हारना टाइ choose कितनी दफा आपने करना है 5 matches है तो 5 दफा चूज करना है तो 3 की power 5 तो अगर आपने इसको permutation के अंदर consider भी करना है तो फिर आप यह मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंके permutation में consider किया जाता है ठीक है तो अगर आप consider करने तो उसकी statement को change कर दो है फिर आप लिखो कि n object है और आपने इसको r दफा चूज करना है r दफा मतलब जितनी दफा आपने चूज करना होगा अब वो r greater भी हो सकता है आपने तीन चीज़ें तीन चीज़ों को तीन